तो हेलो दोस्तों, तो जैसा कि मैंने आपसे पिछले वीडियो में कहा था कि मैं आप लोगों के लिए स्पेक्ट्रम की सीरीज़ लेके आऊँगा और उसी सीरीज़ को मैं आगे बढ़ाते हुए मैं ये पहला वीडियो कंटेंट वाइज लेके आया हूँ। इसमें मैं स्पेक्ट्रम के कंटेंट का पहला सीरीज़ बताऊँगा, जिसमें कि इंट्रोड्यूस करूँगा मैं आपको कि आखिर जो Europeans का आना जो शुरू हुआ था हमारे देश में, Europeans का इंट्रोडक्टरी पार्ट। इस चैप्टर में हम लोग आखिर Europeans के अराइवल्स और उनके पीछे जितने भी रीजंस हैं उसको एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है Europeans के अराइवल का पहला पार्ट होगा और चलिए शुरू करते हैं इस सीरीज को, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं जब MODERN HISTORY की बात करते हैं तो सबसे पहले जो जहन में मेरे फिगर आता है, जो पिक्चर मेरे दिमाग में आता है, वो आता है हमारा नेशनल फ्रीडम के लिए जो हमारा जो फ्रीडम स्ट्रगल था, किसके अगेंस्ट? ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। ब्रिटिशर्स कहाँ से आए थे और किस पर्पस से आए थे? दो रीजंस, दो, इन दो क्वेश्चंस को सबसे पहले अगर मैं एक्सप्लोर करूँ तो सबसे पहले क्वेश्चंस का सिंप्लीफाइड आंसर है कि ये लोग यूरोप, यूरोप से आए थे। लेकिन क्या यूरोप से अकेले ब्रिटिशर्स ही आए थे? क्या कोई और भी पावर्स थी? बिल्कुल, और भी कई ऐसे देश थे जो यहाँ पे India में अपने ट्रेड एक्टिविटीज़ के लिए आए थे, अपने ट्रेड एक्टिविटीज़ को फ्लरिश करने के लिए यहाँ पे आए थे। लेकिन उनका ये ऑब्जेक्टिव कहीं ना कहीं बाद में अदर एम्बिशंस में, एम्पायर बिठाने के एम्बिशंस में कन्वर्ट होता चला गया, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन है मेरा कि आखिर ये लोग आए किस पर्पस से थे, तो इस रीजन, उस क्वेश्चन का आंसर एक्चुअली कहीं ना कहीं जाके थोड़ा और पीछे हिस्ट्री में देखते हैं तो रोमन एम्पायर तक जाता है। इसकी, इसके, इस क्वेश्चन के आंसर्स के जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं, वो कहीं ना कहीं रोमन एम्पायर्स तक पहुँचती है। रोमन एम्पायर, जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने आपको फिगर दिखाया हुआ है, सेकेंड सेंचुरी में अराउंड इसका जो, अ, एक्सपेंशन था, जिस, जितने रीजन्स में फैला हुआ था वो अपने पीक पे था। आप देख सकते हैं यूरोप के साउदर्न पार्ट और अफ्रीका के नॉर्दर्न पार्ट में इसका पूरा एक डोमिनेंस था, ठीक है। यहाँ पे मैंने रोमन एम्पायर के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख रखे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एक जो टर्क का रीजन के आसपास का जो रीजन है, जो टर्किस के, जो टर्की के आसपास का जो रीजन है, that was their capital at the time, ठीक है। और इस कैपिटल रीजन का नाम था कॉन्स्टेंटिनोपल, ठीक है। क्या नाम था इनका? कॉन्स्टेंटिनोपल। यहाँ पे सिंपली अगर कोई पूछे आपसे कि what was the name of the capital of the Roman empire, then simply it, it was the Constantinople. Roman empire से रिलेटेड चीजें सिर्फ उतनी ही बताऊँगा जितनी की जरूरत है हमारे MODERN HISTORY के लिए, ठीक है। तो कॉन्स्टेंटिनोपल जब 14-15 सेंचुरीज के अराउंड जब, ड्यूरेशन आया तो Roman empire decline process start हो गया। रोमन एम्पायर का पतन शुरू हो गया और उनकी जगह लेना शुरू हो गया, आया Ottoman empire. Ottoman empires, Arabian rulers, Egyptian rulers, इन लोगों का दबदबा कहीं ना कहीं रोमन एम्पायर जहां जिन जिन जगहों पर पहले फैला हुआ था उन जगहों पे इन एम्पायर्स का कब्जा शुरू हो गया। अब इन एम्पायर्स का कब्जा शुरू हुआ, यहीं से जो मेरी सेकंड क्वेश्चन का आंसर था कि आखिर Europeans यहाँ पे आए किस लिए थे, उन, उस क्वेश्चन का आंसर इन्हीं सब सिचुएशंस के डेवलपमेंट पे डिपेंड करता है। वो कैसे, वो मैं बताता हूं आपको। यूरोपियन इन्वेडर्स, जो यूरोपियन रूलर्स थे, अरेबियन रूलर्स थे, जब उन्होंने इस रीजन में कब्जा शुरू किया तो यहां पे एक दूसरा रीजन आता है, आप देख सकते हैं अरेबियन रीजन के पास एक आता है Red Sea, sorry Red Sea. ये जो रीजन था ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन था ट्रेड पर्पसेस के पर्सपेक्टिव में। साउथ एशिया से अगर आपको ट्रेड करना था तो रेड सी के थ्रू ही होके जाना पड़ता था। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी रूट था जहां से साउथ एशिया के ट्रेड रूट्स कैरी आउट होते थे अरेबियन ट्रेडर्स तक, और ये अरेबियन ट्रेडर्स जो साउथ एशिया का रॉ मटेरियल है वो Europeans को बेचते थे कई गुना ज्यादा दामों में। लेकिन यहाँ पे Europeans लोगों के लिए दिक्कत थी क्योंकि वो ट्रेड एक्टिविटीज में एक बड़ा प्रॉफिट का हिस्सा उन्हें अरेबियन ट्रेडर्स को देना पड़ता था। ठीक है, तो ये रीजंस थे। यही इन्हीं रीजंस को दूर करने के लिए Europeans जो थे बाद में अदर रीजन्स को एक्सप्लोर करने के लिए मजबूर हुए। मजबूर क्या हुए उन्होंने, मजबूर क्या, उनकी एक्चुअली अपनी, अपनी खुद के एंथुजियाज्म से, खुद की I mean curiosity की वजह से वो दूसरे रीजन्स में एक्सप्लोर करने निकले रॉ मटेरियल्स की खोज में। ठीक है, तो यूरोप की दो पावर्स थी उस टाइम में, दो बड़ी पावर्स थी, that was the Spain and Portugal. ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रखे हैं। पोर्टुगल और स्पेन, ये दो बड़ी पावर्स थी उस टाइम में यूरोप की। वेनिस एंड जेनोवा, ठीक है, ये जब वेनिस जो है कहाँ पे है, इटली में इस वक्त, और जेनोवा जो अभी की डेट में जेनेवा बोला जाता है जिसको स्विट्जरलैंड के शहर में, ये भी एक इंपॉर्टेंट पावरफुल, अ, क्या कहते हैं वेल्दी रीजन्स थे। इनके पास रिसोर्सेज की काफ़ी अच्छी खासी अमाउंट थी, लेकिन ये खुद में इतने बड़े रीजन नहीं थे कि वो खुद के दम पे अपना एक बड़ा expedition जारी कर सकें, ले जा सकें जहां पे वो अपने रॉ मटेरियल्स को ढूंढ सकें। ठीक है, तो इन्होंने अपना सपोर्ट किया किसको, स्पेन और पोर्टुगल को। स्पेन और पोर्टुगल ने रॉ मटेरियल्स की खोज में एक ट्रीटी की आपस में कहा कि अगर हमें रॉ मटेरियल्स की खोज में जाना है, अगर हमें प्रॉफिट का चाहिए, अगर हमें अपनी, अ, डेवलपमेंट चाहिए, तो हमें आपस में न लड़के एक ट्रीटी साइन करते हैं जिसमें कि हम ये डिसाइड करेंगे कि हमें कितने हिस्सों पे कितना हमें अपना जो, अ, ट्रेड पर्पसेस के लिए जो रॉ मटेरियल्स के ढूंढने के लिए जाना है, कौन-कौन से रीजन हम किस तरफ जाएंगे। ठीक है, तो इन्होंने एक ट्रीटी साइन की, that was the treaty of Tordesillas. ये इंपॉर्टेंट ट्रीटी है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
सिंपली अगर मैं कहूं तो क्या एक क्वेश्चन बन सकता है कि name the treaty signed between Spain and Portugal, ठीक है, name the treaty signed signed between Spain and Portugal and in which year it was signed in the year 1494। यहां पे आप देख सकते हैं ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलस साइन हुआ था 1494 में, ठीक है। लेकिन इस ट्रीटी में था क्या वो मैं आपको बताता हूं। यहां पे आप एक फिगर देख रहे हैं, इस फिगर में एक इमेजिनरी लाइन जा रही है, ठीक है। इस इमेजिनरी लाइन की खासियत क्या है? ये जो लाइन थी ये एक आइलैंड है, that is the Cape Verde Islands. Cape Verde Islands, ये लाइन जो है केप वर्डे आइलैंड से करीब 1300 मील्स के करीब डिस्टेंस था इसका, 1300 माइल्स, ठीक है। इस लाइन को डिसाइड किया गया कि इस लाइन के ईस्ट में पोर्टुगल ढूंढेगा अपने रॉ मटेरियल्स और इस लाइन के वेस्ट में स्पेन ढूंढेगा। जितनी भी वहां से expedition जाएंगे स्पेन की तरफ से इस लाइन के वेस्ट की तरफ जाएंगे और पोर्टुगल की तरफ से इसके ईस्ट में जाएंगे। ये था ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलस जो कि साइन हुआ था 1494 एडी में। तो ठीक है, यहां पे एक क्वेश्चन बनता है that in which year this this treaty was signed, this was in 1494 AD, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इसी में कि लेकिन यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो सबसे पहला नेविगेशन हुआ था, जो सबसे पहला expedition हुआ था पोर्टुगल में, वो हुआ था एक पोर्टुगल शख्स था जिसका नाम था बार्थोलोम्यू डायस, ठीक है। इन्होंने इन्होंने जो सबसे पहले उनके नेविगेटर थे that was Vasco da Gama, उनसे भी पहले नेविगे अपनी expedition जारी की थी। 1487 में इन्होंने अपना expedition निकाला था और और इन्होंने क्लेम किया था कि इन्होंने India को ढूंढ लिया, लेकिन it was not India. Cape of Good Hope जो अफ्रीका का रीजन है उसको राउंड लगाते हुए अफ्रीका के ईस्ट कोस्ट पे पहुंचे थे, लेकिन he was not able to trace the actual India. ये पता कब चला? जब 11 साल बाद दोबारा Vasco da Gama, Vasco da Gama, you can see this individual जो कि हमारे देश के कॉलोनियल एक्टिविटीज के फाउंडर माने जाते हैं, इनका नाम था वास्को डिगामा, ठीक है। वास्को डिगामा आए 1498 एडी में। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहला क्वेश्चन बनता है that in which year Vasco da Gama arrived in India, that was in 1498 AD, ठीक है। चलो now we are sure we we get to know that which individual was the which individual was the first person first person to navigate in India from Portugal, that was the Vasco da Gama, and in which year, that was in 1498 AD, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये किस रूलर से मिले? सबसे पहले अगर अच्छा वास्को डिगामा आए India में, लेकिन ये लैंड कहां पे गए? ही लैंडेड इन कैलीकट। ये एक रूलर वहां के रूलर से मिलते हैं जिनका नाम था जमोरिन। जमोरिन को आ, समुद्री समुद्री के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, प्लीज इंपॉर्टेंट है, बट जो पॉपुलर नेम है वो है जमोरिन, ठीक है।
ये जमोरिन से मिलते हैं, जमोरिन कहते हैं ठीक है, you are best well, most welcome, you are just permitted to trade here. But वहाँ पे जो अरेबियन ट्रेडर्स थे उनको ऑब्जेक्शन था इनके अराइवल से, लेकिन डिस्पाइट उनके ऑब्जेक्शन के वजह, ऑब्जेक्शन के बावजूद जो वास्को डी गामा थे उन्होंने अच्छा खासा ट्रेड किया और जब वो यूरोप वापस गए तो जो प्रॉफिट उन्होंने अर्न किया वो टेन टाइम्स ज़्यादा था। यहाँ पे एक फिगर जो टेन टाइम्स ज़्यादा का प्रॉफिट है वो कहीं ना कहीं दिमाग में एक वेव क्रिएट किया वहाँ के, वहाँ के लोगों में, ठीक है। पोर्टुगीज वहाँ के क्या कई यूरोपियन जो एस्टैब्लिशमेंट थे उनके दिमाग में ये कहीं ना कहीं स्पार्क क्रिएट हुआ कि now we got the destination where we can have the maximum profit, the profit which could fetch us our desired objectives, ठीक है। इन प्रॉफिट्स को पूरा करने के लिए ही पोर्टुगीज अथॉरिटीज ने नाउ अपनी प्लानिंग स्टार्ट कर दी, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, 1505, 1505 में पोर्टुगल के किंग ने एक गवर्नर अपॉइंट किया, उनका नाम था फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, ठीक है। क्या नाम था उनका? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। यहां पे पहला अगर क्वेश्चन बनता है वो कौन सा क्वेश्चन बनता है, name the first governor appointed by Portuguese king for expedition to India. अगर कोई क्वेश्चन सिंपली पूछे कि जो सबसे पहला गवर्नर अपॉइंट किया था India में अपने कॉलोनियल एक्टिविटीज को फैलाने के लिए, यहां पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं, आई हैव ए मेरे क्वेश्चन कि कौन से, उनका नाम क्या था, उनका नाम क्या था, that was the Francisco de Almeida. Name the first governor appointed by Portuguese king for expedition to India, that was the Francisco de Almeida. But Portuguese establishment के ये रियल फाउंडर नहीं माने जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनका जो काम था वो ओशियन ओरिएंटेड ही तक सीमित था। ओशियन की जो जितने भी ऑब्जेक्ट जो, अ, इनका एम्बिशंस थे उनको पूरा करने में ही मेन जो, अ, एफर्ट्स थे वो कंसिडर किए जाते हैं फ्रांसिस्को डी अल्मीडा के, ठीक है। अगर फ्रांस, जब फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने शुरू किया अपना काम 1505 में गवर्नर अपॉइंट होने के बाद, इन्होंने वाटर रूट्स में जो ओशियन रूट्स में अरेबियन ट्रेडर्स की तरफ से दिक्कतें हो रही थी उसको दूर करने का सबसे पहला स्टार्ट किया, ठीक है। जो पावरफुल सेंटर्स थे अरेबियन ट्रेडर्स के वो थे ऑर्मुज, एडन और मेलेका। तो ठीक है, यहां पे एक और क्वेश्चन बनता है, name the centres of Arabian traders, ठीक है, important trading centres of Arabian traders जो कि बीइंग टारगेटेड बाय अल्मीडा, ठीक है। अगर जो टारगेट्स, जो सेंटर्स जो थे अरेबियन ट्रेडर्स के जिसको अल्मीडा ने डिस्ट्रॉय किया, that was the Hormuz, Aden और मेलेका, ठीक है। ये तीनों नाम प्लीज इंपॉर्टेंट याद रखिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम इसमें कि और भी कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स थे जो अंजदीवा, कोचीन, कैननौर और किलवा, इन जगहों पे ये अपने फोर्टिफिकेशन जो किलेबंदी का जो प्रक्रिया है उसको पूरा करने की कोशिश में थे, ठीक है। हालांकि वो पूरा नहीं हो पाया, लेकिन हाँ जो ट्रेडिंग सेंटर्स थे ऑर्मुज, मेलाका और एडन, एडन में जो अरेबियन ट्रेडर्स थे, ट्रेड के सेंटर्स थे, उनको डिस्ट्रॉय किया इन्होंने, ठीक है। यहाँ पे 1507 में जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा है उनका बैटल होता है, ममलुक सुल्तान रूल करते थे, ममलुक जो एम्पायर्स था इजिप्ट का, उनके साथ इनका क्लैश होता है। यहाँ पे ममलुक सुल्तान को सपोर्ट था जमोरिन का भी और गुजरात नेवी का भी, ठीक है। इनकी कंबाइंड नेवी ने जो अल्मीडा की नेवल, नेवल फोर्सेस है उसको डिफीट किया 1507 में, जिसमें अल्मीडा का, अल्मीडा को अपना बेटा भी खोना पड़ा। उनके बेटे, उनका बे, उनका बेटा शहीद, आई मीन उस बैटल में मारे जाते हैं, ठीक है। 1508 में, 1508 में नेक्स्ट ईयर ही अल्मीडा दोबारा अटैक करते हैं और इनकी कंबाइंड नेवल आर्मी को हरा दिया जाता है। तो यहाँ पे सबसे अगर इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन अल्मीडा का पूछूँ, अगर मैं कहूँ तो सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन किसमें था, जितने भी ओशियन रूट्स में दिक्कतें थी उनको दूर करने का, ठीक है। आगे पहुँचते हैं कि जो पोर्टुगीज, तो, आ, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस और बनते हैं कि when did Almeida defeats Mamluk sultans of Egypt, तो 1508 एडी, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है that when did Almeida defeated the Mamluk sultans of Egypt in the naval battle, ठीक है, कब हुआ था, 1500 एडी में। और इनकी जो पॉलिसी थी, अल्मीडा की जो वाटर पॉलिसीज थी, इसको नाम दिया गया था ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है। So what was the policy of Almeida called, जो पॉलिसी जो अल्मीडा की थी, अल्मीडा की जो पॉलिसी थी, what was the policy of Almeida called, that was named the blue water policy, ठीक है। Blue water policy please important है, ये इंपॉर्टेंट नेम है। जो विजनरी नेम था पोर्टुगीज, जो अल्मीडा का जो, जो पॉलिसीज को नेम दिया गया, that was the blue water policy. आगे बढ़ते हैं, जो सेकंड गवर्नर अपॉइंट हुआ उनका नाम था अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क। इंपॉर्टेंट है, जो सबसे पहले गवर्नर थे वो थे फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, बट जो गवर्नर, जो रियल फाउंडर थे पोर्टुगीज एस्टैब्लिशमेंट के, वो थे अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क। इंपॉर्टेंट है, रियल फाउंडर पोर्टुगीज में अगर बोला जाए तो वो थे अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क, क्योंकि जो अल्मीडा का एम्बिशंस थे वो वाटर रूट्स तक ही लिमिटेड थे। उसके बाद हम लोग आते हैं अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क पे। अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क के क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस थे? अगर मैं कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करूँ तो सबसे पहली बात कि इन्होंने, इन्होंने जो फाउंडर माना जाता है इंडियन एम्पायर का, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, जो रियल फाउंडर थे India में आके अपने स्टैब्लिश, अपने अपने क्या कहते हैं, जो ट्रेड पर्पसेस को स्टैब्लिश करने का, वो सबसे बड़ा माना जाता है अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क को, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने क्या क्या किया, ऑर्मूज मैंने बताया अल्मेडा ने डिस्ट्रॉय किया था, कई जगह इंपॉर्टेंट सेंटर्स उन जगहों पे बना दिए अल्फेंसो डी एल्बुक्यूर्क ने। कहां कहां पे, ऑर्मूज में, मालाबार में और मेलेका में। इन तीन जगहों पे सबसे पहले इन्होंने क्या किया, अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाए, अपने कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स बनाए। कहां कहां पे, ऑर्मूज, मालाबार एंड मेलेका, ठीक है। We can have a question here कि जो स्ट्रॉन्ग सेंटर्स थे, so the name the strong centres made by Alfonso de Albuquerque For the purpose of Indian trading activities, that was the Hormuz, Malabar and Malacca, जिसमें कि मैलाबार और मेलेका जो है वो अपने मेलेका थोड़ा अरेबियन कंट्रीज की तरफ है, but Malabar was the region which was established in India itself, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं हॉर्मुज, मैलाबार और मेलेका, ठीक है। इन्होंने अपने अंडर में जो शिप बिल्डिंग सेंटर्स थे, याद रखिए जो पोर्टुगीज नेवी की सबसे खासियत थी उनकी naval, naval power. Naval powers के लिए पोर्टुगीज सबसे ज्यादा फेमस थे। उनके इनोवेटिव थिंग्स, जितनी भी नेवल की जो कैपेबिलिटीज हैं पोर्टुगीज की, वो हमेशा तारीफ के तारीफ के काबिल रही है, ठीक है। आप पोर्टुगीज नेवी की कितनी भी आप जैसे कैनन यूज और भी जो ड्रिलिंग पावर्स हैं, सब नेवी में जो, जो नए इनोवेटिव थिंग्स डाले गए उसके लिए सबसे ज़्यादा जो प्रेज मिलता है वो पोर्टुगीज नेवी को ही मिलता है, ठीक है। तो शिप बिल्डिंग जैसे ही ये India में आए तो जो जितने भी शिप बिल्डिंग सेंटर्स थे इन्होंने अपना कंट्रोल वहां पे बिठाना शुरू कर दिया, ठीक है। उसके बाद एल्बुकर्क का जो सेकंड कंट्रीब्यूशन था that was the acquisition of Goa. Goa इन्होंने सुल्तान ऑफ बीजापुर से अपने अंडर में लिया, ठीक है। सुल्तान ऑफ बीजापुर से इन्होंने 1510 में, इंपॉर्टेंट है यहां पे एक क्वेश्चन बनता है कि when was Goa acquired by Portuguese, तो कब हुआ था गोवा को पोर्टुगीज ने कब एक्वायर किया था? 1510 में। किससे? सुल्तान ऑफ बीजापुर से, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पे। उसके बाद आता है फर्स्ट टेरिटरी, तो गोवा कौन सा था? पहला टेरिटरी था जिसको Europeans ने अपने अंडर में लिया। और याद रखिए गोवा आखिरी टेरिटरी भी था, 1961 में गवर्नमेंट ऑफ India ने पोर्टुगीज से अपने अंडर में लिया था। अगले पॉइंट पे आते हैं कल्चरल एस्पेक्ट्स में। ये अल्फांसो डी अल्बुकर्क का कल्चरल एस्पेक्ट में काफी काफी कंट्रीब्यूशन रहा है। कैसे? ये जब आए तो अपने पोर्टुगीज लोगों को उन्होंने कहा कि आप यहीं पे अपने गृहस्थ जीवन को बसाइए, यहाँ के जो लोकल लेडीज हैं उनसे शादी करिए और अपनी मैरिड लाइफ यहाँ पे स्पेंड करिए। एज अ लैंडलॉर्ड सेटल किया, वहाँ पे रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर्स तैयार किए, इरिगेशन फैसिलिटीज को क्रिएट किया। प्रोफेशन वाइज में देखूं जितने भी आर्ट्स, क्राफ्ट्समैन और जितनी भी एक्टिविटीज हैं उसको कंडक्ट करने में भी जो एनकरेजमेंट थी वो इन्हीं गवर्नर का था, ठीक है। आप देख सकते हैं गोवा में सबसे ज्यादा अभी भी अगर आप जाइए तो गोवा में पोर्टुगीज कल्चर का एक अच्छा खासा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद कुछ क्रॉप्स भी इंट्रोड्यूस किए इन्होंने, कौन कौन से? सबसे पहला टोबैको। टोबैको का इंट्रोड्यूस करने वाला कोई था India में तो that was the Portuguese. Second cashew nut, cashew nut को इंट्रोड्यूस भी किया था पोर्टुगीज लोगों ने, और कई वैरायटीज कोकोनट की जो कि इंट्रोड्यूस किए गए थे पोर्टुगीज के थ्रू ही। तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कुछ important points, cultural wise, trading wise, profession wise जो कंट्रीब्यूशन था वो एल्बुकर्क का था, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अगर आपसे पूछा जाए कि what were the list of, I mean name the list of crops which were, which were introduced by Portuguese, then you would simply name कौन कौन से, cashew nut and tobacco and varieties of coconut, ठीक है।
होपफुली मैंने एल्बुकर्क के जितने भी कॉन्ट्रीब्यूशंस थे, इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस, वो मैंने आपको कवर किए, ठीक है। इसके बाद जो अगले गवर्नर अपॉइंटेड होते हैं that was the Nino da Cunha, ठीक है। कौन से गवर्नर थे अगले governor? Nino da Cunha. Nino da Cunha का इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस में अगर देखूं, सबसे पहला ये अपॉइंट हुए थे पंद्रह सौ उनतीस में। पंद्रह सौ उनतीस में ये अपॉइंट हुए और पंद्रह सौ तीस में ही इन्होंने गोवा को कैपिटल डिक्लेयर कर दिया पोर्टुगीज लोगों का, ठीक है। पोर्टुगीज लोगों का कैपिटल डिक्लेयर करने के बाद मतलब कि ऑब्वियसली जो मेन हेडक्वार्टर था उनका पहले कहां था, कोचिन में, वो शिफ्ट हो जाता है कोचिन से उठ के गोवा में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ये किन्होंने किया था काम था? नीनो डी क्यूना का, ठीक है। अगर मैं इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशंस की बात करूं नीनो डी क्यूना की, तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि गोवा को इन्होंने अपने कैपिटल डिक्लेयर किया। दूसरा जो इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है पंद्रह सौ चौंतीस में, ये इंपॉर्टेंट एक कंट्रीब्यूशन का माना जाता है। पंद्रह सौ चौंतीस में जो बहादुर शाह थे उस टाइम उस रीजन के रूलर, जो डेक्कन में जो अच्छा खासा इन्फ्लुएंस था बहादुर शाह का, उन्होंने आइलैंड ऑफ बसीन इन्हें दिया था। I mean island of Bassein as a return of help. आपको याद होगा मेडिवल में जो बहादुर शाह थे, जब हुमायूं से लड़ाई में एंगेज थे, जब उनसे उनसे लगे हुए थे, तो पोर्टुगीज लोगों की हेल्प ली थी उन्होंने। पोर्टुगीज लोगों की हेल्प लेने के रिटर्न में उन्होंने उन्हें आइलैंड ऑफ बसीन दिया था। कब दिया था? पंद्रह सौ चौंतीस में। और उस टाइम जो गवर्नर अपॉइंटेड थे पोर्टुगीज के, that was the Nino da Cunha, ठीक है। और जो एक और कंट्रीब्यूशन अगर मैं कहूं, जो सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है नीनो डी क्यूना का, इन्होंने गोवा से अलग होकर बल्कि बंगाल में भी पोर्टुगीज कल्चर को स्टैब्लिश करने की कोशिश की। पोर्टुगीज जैसे कि गोवा में स्टैब्लिश किया कल्चरली, वैसे ही बंगाल में भी इन्होंने स्प्रेड करने की कोशिश की। कुछ हद तक सक्सेस था बट नॉट फुल्ली, जितने स्केल पे गोवा में सक्सेस था उतना नहीं, लेकिन फिर भी वहां पे एज अ हुगली को हेडक्वार्टर बनाया गया और वहां पे कल्चरली वहां पे अपने आप कई पोर्टुगीज लोगों को सेटल करने की कोशिश की, ठीक है। तो ये कुछ कंट्रीब्यूशंस थे नीनो डी क्यूना के। तो मैंने आपको आज बताया कि कैसे Europeans लोगों की जो चाहत थी India की तरफ बढ़ने की वो बनी, कैसे कौन से ऐसे सर्कमस्टांसेस थे जो कि Europeans लोगों में एक एक ड्राइविंग फोर्स की तरह काम किया साउथ एशिया में अपने रॉ मटेरियल्स को ढूंढने के लिए, ठीक है। जिसमें सबसे पहले था पोर्टुगल। पोर्टुगल में से कौन-कौन गवर्नर्स अपॉइंट हुए, सबसे पहले पोर्टुगल में से आया कौन, कौन कौन से गवर्नर्स अपॉइंट हुए और पोर्टुगीज गवर्नर्स ने कैसे कैसे India में काम किया अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो आज के वीडियो में मैं गवर्नर्स के रोल्स तक ही लिमिटेड रखता हूं। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर पोर्टुगीज ने अपना धीरे-धीरे स्ट्रॉन्ग होल्ड जमाया कैसे और फिर बाद में कैसे दूसरे यूरोपियन पावर्स जब आने लगे और किन रीजंस की वजह से पोर्टुगीज का जो इन्फ्लुएंस था वो India में से खत्म होने लगा, इंडियन पॉलिटिक्स में से खत्म होने लगा, ठीक है।
इसी videos I mean I mean इस वीडियो में जितने भी क्या कहते हैं मैंने आपको पोर्टुगीज गवर्नर्स के रोल बताए, लेकिन इसके अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर पोर्टुगीज का जो पूरा रोल था बाद में कैसे फिनिशिंग लाइन की तरफ गया और दूसरे डोमिनेंस जो यूरोपियन पावर्स थे उन्होंने अपनी जगह कैसे बनाई। ठीक है, तो आज की वीडियो में होपफुली अभी तक जितने भी आ, मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं उसको मैंने आपको पूरे डिटेल फैक्ट के साथ कवर किया है। ठीक है, अगर आपको आगे भी इसी तरह के डिटेल फैक्ट्स और एनालिसिस होपफुली इस कंटेंट को अगर आपको अपडेटेड फॉर्म में देखना है तो हम लोग जितने भी वीडियोस ला रहे हैं उसको रेगुलरली देखते रहिए और उसके लिए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, ताकि जितने भी हम अगले वीडियोस ला रहे हैं जिसमें हम लोग पूरे सारे इन्फॉर्मेशन के साथ आएंगे वो आप तक रेगुलरली पहुंच सके। तो see you in the next video, bye bye.